दिल्ले में बढ़ते प्रदुशन को रोकते हुए सोमबाद यानी की 13 नवंबर से शम विशम लागो होने वाला है लेकिन वहनों के इस ओन इवन स्कीम के फैसले पर केजरिवाल सरकार मस्ती दिख रही है पिपक्ष दल जहां दिल्ली सरकार को इस फैसले पर घेर रहे हैं वहीं NGT यानी की National Green Tribunal ने भी केजरिवाल के इस फैसले पर सवाल उठा दिये हैं ट्रिबुनल ने केजरिवाल सरकार से पूछा कि आखर इस फैसले को किस आधार पर लिया गया आपको बता दे कि NGT दो पहर दो बजे दिल्ली सरकार के ओड इवन स्कीन की समिशा करेगी NGT ने दिल्ली सरकार से पिछली दो बार लागू किये और डिवन फॉर्मूले के दौरान हवा के क्वालिटी के आखरे भी मांगे हैं ट्रिबुनल इस आधार पर है केजरिवाल सरकार के ताज़ा फैसले की समिशा करेगा साथ ही NGT अगर इस फैसले को कैंसल करता है तो दिल्ली सरकार की काफी किरकरी हो सकती है LMF News Report